जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे कोल्हापुर टस्कर्स और यहाँ पे आपको रत्नागिरी जेट्स के बीच में जो mpl यानी कि महाराष्ट्र प्रीमियर लीग t20 का मैच नंबर चार खेला जाता हुआ दिखेगा। डिटेल में इस मैच को कवर करेंगे। अगर आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बना के भाई अच्छी विनिंग करना चाहते हो, ये वीडियो कंप्लीट देखना, because हम लोग विद स्टेट्स यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर करने वाले हैं। वेन्यू की बात करूँ, महाराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम पुणे के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। अब देखो रिसेंटली अगर मैं सीजन की बात करूँ तो तीन मैच खेले जा चुके और तीनों ही मैच आपको सेम वेन्यू पे देखने को मिले। कितना स्कोर उन मैचेस में बना, इस मैच में कितना स्कोर बन सकता है, उस हिसाब से हम लोग जो है अपना यहाँ पे टीम कॉम्बिनेशन सेट करेंगे। तो ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है दोस्तों, बिल्कुल भी आपको वीडियो को स्किप नहीं करना। सबसे पहले चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, because आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ से बात करते हैं दोस्तों, अगर आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया बॉस, बहुत कुछ मिस करने वाले हो। ये हमारा Telegram Channel है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। किस प्रकार करोगे, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। सिंपली वहां से ज्वाइन कर लेना। मान लीजिए कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस के बाद, फाइनल टीम में जो चेंज होगा आपको टेलीग्राम पे फाइनल टीम टॉस के बाद अपडेट की जाएगी। तो कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां से आप लोग टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर कर लेना। मैच की बात करते हैं, सबसे पहले आपको वेन्यू बता दूं यहाँ पे एक बार फिर से, Maharashtra cricket association stadium Pune के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, ठीक है। अब टोटल अगर इस वेन्यू की बात करें तो भाई सिर्फ तीन मैच हुए। देखो वेन्यू की बात नहीं करूंगा मैं, इस सीजन में जो है यानी कि जो mpl का ये सीजन खेला जा रहा है भाई, और इस सीजन के जो तीन मैच हुए वो तीनों मैच इसी वेन्यू पे खेले गए, जहां पे एक मैच विन किया फर्स्ट बैटिंग ने, दो विन करे सेकंड बैटिंग ने। तो थोड़ा सा एडवांटेज हमें सेकंड बैटिंग के फेवर में देखने को मिला। एवरेज जो स्कोर है लगभग 155 160 के आसपास है। सिर्फ एक मैच ऐसा है जहां पे हमें थोड़ा सा बड़ा स्कोर बनता हुआ दिखा, यानी कि 190 प्लस का स्कोर बना था। बाकी दो मैच में 150 से कम स्कोर बना है, यानी कि कंडीशंस कहीं ना कहीं यहाँ पे बॉलिंग को फेवर जरूर कर सकती है, शायद उतना बड़ा स्कोर आपको बनता हुआ ना दिखे। उसके बाद में आगे बढ़ेगा दोस्तों, यहां से बात करते भाई रिसेंट मैचेस के बारे में। अब आप लोगों को थोड़ा आइडिया आ जाएगा कि इस वेन्यू पे रिसेंटली कितना स्कोर बना। तो लास्ट मैच जो हुआ था वो आप लोग देख पाओगे, एसआर और आरजे की टीम के बीच में था। एसआर की टीम ने 145 करे थे, आरजे ने एक बनाए और पांच विकेट पे यहाँ पे देखोगे मैच को विन किया आरजे की टीम ने। सेकंड मैच जो कि इसी mpl का है वो भैया ईएनटी ने एक करे, सीएसके की टीम ने एक करे। इस मैच में जरूर पहली इनिंग में बढ़िया स्कोर बना, लेकिन सेकंड इनिंग वाली जो टीम थी वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, लेकिन डीएलएस के चलते वहां पे सेकंड इनिंग वाली जो फर्स्ट इनिंग वाली टीम है भाई उसने मैच को विन किया था, ठीक है। उसके बाद में देखोगे थर्ड मैच यानी कि जो फर्स्ट मैच था इस सीजन का, केटी की टीम ने एक करे, पीबी की टीम ने 145 बना के चेंज किया और आठ विकेट से मैच को विन किया। अब देखो फर्स्ट बैटिंग वाली टीम यहाँ पे बड़ा स्कोर नहीं कर पा रही है। फर्स्ट मैच में देखोगे यानी कि जो लास्ट मैच हुआ पैंतालीस रन करे। उसके बाद में आगे देखोगे सेकंड मैच में तो यहाँ पे जरूर बड़ा स्कोर किया पहले बैटिंग वाली टीम ने, फर्स्ट मैच में फिर से काफी कम स्कोर किया, ठीक है। तो यानी कि जो टीम अगर यहाँ पे पहले बैटिंग कर रही है अगर वो बड़ा स्कोर नहीं करेगी तो शायद सेकंड बैटिंग उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगी, लेकिन सेकंड बैटिंग के कहीं ना कहीं फेवर में थोड़ा सा चीजें जरूर गई। ये मैच देखोगे केवल पंद्रह ओवर का मैच था, अगर हो सकता है ये मैच बीस ओवर का होता तो शायद यहाँ पे सीएसके यानी कि जो सेकंड बैटिंग वाली टीम है।
वो मैच को विन करके जा सकती थी। इस वेन्यू पे केटी की टीम ने एक मैच खेला और पहला अपना जो पहला मैच है ये टीम हार चुकी है इसी वेन्यू पे। आरजे की टीम ने भी एक मैच खेला और भैया ये अपना पहला मैच इस वेन्यू पे विन कर चुकी है, ठीक है। तो ये दोनों टीम्स के स्टैट्स आपको मिलेंगे, ज़्यादा कुछ स्टैट्स में देखने लायक चीज़ है नहीं। उसके बाद में हेड टू हेड मैचेस में आपको बता दूं दोनों टीम्स के बीच में अब तक कोई भी मुकाबला यहाँ पे नहीं खेला गया, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना। उसके बाद में आगे बढ़ेंगे दोस्तों, यहाँ से देखो जो मेन चीज आएगी कोल्हापुर टस्कर्स के जो टीम रहेगी उसके प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करेंगे। ध्यान से देखना, जो चीजें बताऊंगा उनके ऊपर फोकस करना, ठीक है। सबसे पहले कोल्हापुर टस्कर्स की टीम की बात करें, केदार जाधव जो कि ओपनिंग करेंगे, पच्चीस रन करे लास्ट मैच में और लास्ट मैच इन्होंने ओपनिंग करी थी। अंकित बावाने ने बहत्तर रन की काफी अच्छी पारी खेली। उसके बाद में नौसद शेख ने बीस रन करे थे, साहिल अतोड़े ने सात रन करे, वाडेकर ने पांच करे, तरनजीत सिंह ढिल्लो ने भैया यहाँ पे सिर्फ एक ओवर की गेंदबाजी करवाई और एक विकेट भी लिया, प्लस दो रन उन्होंने बैटिंग में करे थे। अब जिस भी प्लेयर के सामने आपको ये ब्रैकेट में कुछ नंबर्स दिखेंगे ना, ये है कि भैया लास्ट मैच उस प्लेयर ने कितने ओवर की गेंदबाजी करवाई है, तो ये चीज आप लोगों को ये आइडिया आ जाएगा कि कौन इनके मेन गेंदबाज हो सकते हैं। इधर से देखोगे सचिन दास जो कि डक्का स्कोर करके गए थे, ज्यादा कुछ खास कर नहीं पाई। उसके बाद में नीचे आओगे, यहाँ आपको मिलेंगे भाई अजय दारेकर जिन्होंने लगभग दो ओवर की गेंदबाजी करवाई थी बट विकेटलेस थे। तुसामंद ने तीन ओवर में विकेटलेस। चौहान की बात करें चार ओवर में सिर्फ एक विकेट था। मनोज ने एक ओवर गेंदबाजी करवाई, विकेटलेस थे। विद्या तिवारी ने तीन ओवर की गेंदबाजी करवाई थी, ये भी विकेटलेस थे। अब इनके जो मेन गेंदबाज रहेंगे वो देखो, आपको थोड़ा सा ध्यान से चीजें समझनी है। चौहान इनके मेन गेंदबाज हो सकते हैं जो कि भैया पहले ही मैच में अपने चार ओवर कंप्लीट करके गए। उसके बाद में तुसामंद रहेंगे और भैया विजय तिवारी, मतलब ये तीन गेंदबाज इनके मेन हो सकते हैं। अगर हम लोग इनके तीन तीन ओवर सॉरी जो चार चार ओवर कंप्लीट मान के चलेंगे तो बारह ओवर की गेंदबाजी यहां से मिलेगी। अब बचेंगे आठ ओवर, वो मिलके कौन करेगा, तरनजीत सिंह ढिल्लो रहेंगे, उसके बाद में दारेकर रहेंगे और भाई नीचे आओगे तो यहाँ पे मनोज यादव। ये कुछ ऐसे प्लेयर हैं जो कि मिलके आठ से दस ओवर की गेंदबाजी आपको करते हुए दिखेंगे, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद में केदार जाधव यहाँ पे गेंदबाजी कर सकते हैं भाई, ध्यान रखना क्योंकि काफी अच्छे प्लेयर आपको स्पिन डालते हुए दिखेंगे अगर टीम को जरूरत पड़ेगी। दूसरा जो बेनिफिट है वो ये कि ओपनिंग करने आ रहे हैं, वो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा। तो इनके साइड से जो इंपॉर्टेंट पिक्स है अकॉर्डिंग टू लास्ट मैच अगर बात करें, केदार जाधव, अंकित बावाने, दोनों प्लेयर आप लोग अपनी टीम में जरूर ले सकते हो। उसके बाद में ये मिडल के जो तीन प्लेयर दिखेंगे इनमें से कोई दो फिर या कोई एक प्लेयर आपकी चॉइस रहेगी। तरनजीत सिंह ढिल्लो के साथ में जरूर जाओगे because गेंदबाजी में ये बंदा विकेट निकाल सकता है, ठीक है। उसके बाद में तुसामंद रहेंगे, चौहान रहेंगे और विद्या तिवारी, ये इनके तीन मेन गेंदबाज रहेंगे जिनके साथ में आप लोग जा सकते हो। तो ये तो बात हुई दोस्तों यहाँ से कोल्हापुर टस्कर्स की टीम की। आगे चलते यहाँ से बात करते हैं रत्नागिरी जेट्स की टीम की। इनकी साइड से फोटो हटा देना भाई, ये अलग प्लेयर की फोटो लगी हुई है क्योंकि इनके किसी भी प्लेयर की कोई ढंग की फोटो मुझे नहीं मिली, तो ये ध्यान में रखना। बाकी इधर से अगर मैं बात करूँ तुषार श्रीवास्तव ने चौवालीस रन करे थे। उसके बाद धीरज की बात करें चौदह रन करे। अजीम काजी टीम के कैप्टन काफी अच्छे प्लेयर है, शायद इस मैच में आपको अच्छे रन देखने को भी मिल सकते हैं। चौदह रन की पारी एक ओवर में गेंदबाजी करवाई, विकेट नहीं मिला। उसके बाद में चोरमाले ने छह करे थे, रोहित पाटिल ने छत्तीस करे, निखिल नेक ने उन्नीस करे। उसके बाद दिव्यांग की बात करें तो तीन ओवर गेंदबाजी करवाई थी, विकेट इनको नहीं मिला। प्रदीप दाड़े ने चार ओवर में एक विकेट, धूमल ने चार ओवर में विकेटलेस, थ्रोट की बात करें तो चार ओवर में दो विकेट, पाटिल को ना गेंदबाजी मिली ना बल्लेबाजी। उसके बाद में विजय पवाले ने चार ओवर में यहाँ पे तीन विकेट्स निकाले। अब इनके जो मेन गेंदबाज देखोगे आपको साफ साफ दिखेगा, इनके पास में मेन जो पांच गेंदबाज हैं वो आपको ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अजीम काजी कितने ओवर करते हैं वो डिपेंड करता है कि भाई इन पांच गेंदबाजों में से किसी की अगर ज़्यादा पिटाई होगी ना, कोई ज़्यादा अगर यहाँ पे रन कंसीड करेगा तो उसकी जगह पे काजी या फिर अगर मैं नीचे बात करूँ पाटिल शायद आपको इस मैच में मिडल के अंदर एक दो ओवर की गेंदबाजी डालते हुए जरूर दिख सकते हैं। तो ये चीज़ आपको स्पेशली ध्यान में रखनी है। बाकी इनके जो मेन पांच गेंदबाज रहेंगे वो आपको यही देखने को मिल जाएंगे। बैटिंग से अगर बात करें तुषार ने काफ़ी अच्छी पारी खेली पहले मैच में। उसके बाद में धीरज की बात करें तो चौदह रन करे। काजी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि जरूरत पड़ेगी तो टीम के लिए गेंदबाजी भी करने आ सकते हैं। रोहित पाटिल छत्तीस रन की पारी लास्ट मैच के अकॉर्डिंग बहुत सारे बंदे पिक करेंगे, लेकिन आप लोग क्या करोगे, आप लोग रिस्क ले सकते हो चोरमाले पे या फिर भैया निखिल नेक पे, दोनों में से किसी एक प्लेयर को एज ए डिफरेंशियल अपनी टीम में जगह दे सकते हो, ठीक है। तो यानी कि टॉप के पांच में से तीन प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी किसी को रखना चाहो रख सकते हो। मेन पांच गेंदबाज आपको बता दिए, इन्हीं के चांस रहेंगे कि पूरे चार चार ओवर करें, बाकी किसी की पिटाई होगी तो अजीम काजी या फिर पाटिल बीच में गेंदबाजी करने आ सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों टीम्स के पूरे स्टेट्स हैं, ज़्यादा इनमें आपको कुछ चीज़ें देखने लायक मिलेंगी नहीं। लास्ट मैच के अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस देख लो, इंपॉर्टेंट जो प्लेयर है उनके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी सारी चीज़ें बता दी, तो वो सारी चीज़ जो रहेंगी वो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ से एक बार आप लोग चेक कर सकते हो कौन सी टीम भाई, कोल्हापुर टस्कर्स की टीम, इनके साइड से जो मेन प्लेयर है वो मैंने आपको बता दिया। फिलहाल चलते हैं अपने डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे। आप जो है आपको एक बार मैं डेमो टीम दिखा देता हूँ इस मैच की, किस प्रकार आप लोग इस मैच में अपना एक टीम कॉम्बिनेशन यहाँ पे सेट कर पाओगे। अब यहाँ से दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन की बात करें तो विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में इन्होंने केदार जाधव को क्यों रखा है भाई, मेरी समझ से वो चीज़ थोड़ा सा बाहर है, ठीक है। लेकिन फिर भी केदार जाधव के साथ में जाना पड़ेगा क्योंकि इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लास्ट मैच में ओपनिंग भी करी और अच्छे रन भी करे। उसके बाद में निखिल नेक जो कि आपके लिए डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं, वो मैं आपको पीछे ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो लेना चाहो ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद में ओताड़े की ऑप्शन रहेगी, लेना चाहो इनको भी ले सकते हो। फिलहाल बैटिंग सेक्शन के अंदर आएंगे तो सबसे पहले पाटिल जो कि एज ए सब्स्टिट्यूट खेले लास्ट मैच में, वो देख लेना। भवानी ने काफ़ी अच्छी पारी खेली, ओपनिंग करना है तो मैं इनके साथ में जाऊंगा। एस दास के साथ में आप लोग एज ए डिफरेंशियल जा सकते हो। उसके बाद में वाडेकर या फिर भैया श्रीवास्तवा, जिन्होंने लास्ट मैच चवालीस रन की काफ़ी अच्छी पारी खेली, प्लस ओपनिंग करना है आरजे की टीम के साइड से, तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट जरूर रहेगा। तो ये दो प्लेयर फिलहाल मैं लेके चलूंगा भाई बैटिंग सेक्शन से। उसके बाद में ऑलराउंडर डिपार्टमेंट के अंदर आओगे, काजी को फिलहाल मैं रखूंगा, लेकिन लास्ट मैच में उतनी अच्छी फॉर्म नहीं दिखी, फिर भी ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो इनके साथ में जाऊंगा भाई। उसके बाद में पथंगारे को ले सकते हो जो कि आपके लिए थोड़ा सा यूनिक पिक हो सकते हैं। यहाँ से एनसेक इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद में नीचे आओगे आर्ट पाटिल के साथ में जा सकते हो भैया, और आपको नीचे ऑप्शन मिलेगी हिंगानेकर की, तो इनके साथ में जाना चाहो जा सकते हो। गेंदबाजी सेक्शन में आपको काफ़ी अच्छी ऑप्शंस मिलेगी। सबसे पहले तरनजीत के साथ में जाऊंगा, उसके बाद में नीचे आओगे थ्रोट के साथ में जाऊंगा, चौहान जो कि इंपॉर्टेंट रहेंगे पीछे बता चुका हूँ। यहाँ से पवाले ने अपने पूरे चार ओवर करे तो ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। अब देखोगे मेरा जो दस प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है वो आपको दिख जाएगा, लेकिन जो फाइनल प्लेयर की सिलेक्शन आप लोग चाहो गेंदबाजी सेक्शन से तो गेंदबाजी सेक्शन से एक प्लेयर पिक कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से यहाँ पे भैया आपके पास में पाथंगारी के ऑप्शन है, चोरमाली के ऑप्शन है जो कि ऊपर बैटिंग भी करेंगे, तो उस हिसाब से लेना चाहो तो भाई उनमें से किसी प्लेयर को अपनी टीम में जगह दे सकते हो। बाकी यहाँ आओगे तो पाटिल आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन हो सकते हैं, तो आर पाटिल के साथ में अगर आपको जाना है तो भाई इनके साथ में जा सकते हो, जो कि लास्ट मैच काफ़ी अच्छी पारी खेल के आए हैं, तो वो चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान में रखनी पड़ेगी। सॉरी देखो ये आर पाटिल नहीं भाई, ये पी पाटिल है, मैं बात करूँ आर पाटिल की, यानी कि रोहित पाटिल की, ठीक है। तो वो प्लेयर आपको कहाँ पे मिलेगा, एक बार मुझे उसका नाम थोड़ा सा देखना पड़ेगा भाई, किधर वो आपको प्लेयर मिलने वाला है, तो उसके ऊपर हम लोग ज़रूर चलेंगे। लेकिन ऑलरेडी हमने देखो रोहित पाटिल को टीम में पिक कर रखा है, तो आप लोगों के पास में अब ऑप्शन देखो कौन से बचेगी, चोरमाले की और दारेकर की। लेना चाहो ले सकते हो, यहाँ पे पथंगारे को ट्राई करना चाहो इनको कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ से पिक करूँगा निखिल नेक को, ठीक है। तो ये मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा, लेकिन ये फाइनल टीम मत समझना, हो सकता है मैं इस टीम में कोई भी चेंज करूँ। अगर चेंज करूँगा टॉस होने के बाद में आपको टेलीग्राम पर फाइनल टीम मिल जाएगी। कमेंट सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है दोस्तों, दोनों जगह पर भाई फटाफट जाइए। सबसे पहले तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। अब देखो बात आएगी कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी की, तो सबसे पहले जो है मैं कैप्टनसी में किसको पिक करूंगा, यहाँ से आपके पास में बहुत सारी ऑप्शन है, लेकिन मैं फिलहाल काजी के साथ में जाऊंगा, या फिर आप लोग यहाँ पे देखो केदार जाधव के साथ में भी थोड़ा सा सेफली खेल सकते हो, भवानी के साथ में जा सकते हो, जिन्होंने लास्ट मैच में काफ़ी तगड़ी पारी खेली थी, तो ये भी आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन हो सकते हैं। अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन जाओगे तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपको देखो यही प्लेयर मिलेगा, लेकिन मैं फिलहाल जाऊँगा भैया यहाँ से काजी के साथ में, और मेरी टीम में वाइस कैप्टन रहेंगे यहाँ पे केदार जाधव, ठीक है। तो ये मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है, कोई भी चेंज करूँगा आपको टेलीग्राम पे फाइनल टीम टॉस के बाद अपडेट की जाएगी। कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। कोई भी वीडियो अपलोड होगी आप लोगों के पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा और किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।